jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में शीतलहर और ठंड का कहर, छाएंगे बादल। Jharkhand में ठंड का कहर जारी है। बता दें शनिवार को भी राज्य के करीब करीब सभी जिले का न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस नीचे रहा। बता दें सबसे अधिक ठंड गढ़वा जिला का रहा, वहां का न्यूनतम तापमान 4 डिग्री सेल्सियस के करीब पहुंच गया। बता दें कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में हो रही बर्फबारी के कारण उत्तर पश्चिम से बर्फीली हवा आ रही है। इस कारण धूप के बावजूद लोगों को राहत नहीं मिल रही। रविवार के बाद इसमें राहत की उम्मीद है। बता दें 2 फरवरी से राजस्थान के रास्ते विक्षोभ आ रहा है, इसका असर पड़ने की उम्मीद है। मौसम के अनुसार इसके असर से Jharkhand में 2 फरवरी से बादल छाए रह सकते हैं। वहीं 3 और 4 फरवरी को कहीं-कहीं बारिश भी हो सकती है। इससे न्यूनतम तापमान में 2 से 4 डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी हो सकती है। बता दें मौसम केंद्र के पूर्वानुमान किया गया है कि रविवार को गढ़वा, पलामू, चतरा, लातेहार, हजारीबाग, कोडरमा, रामगढ़, बोकारो, गिरिडीह में न्यूनतम तापमान 7 डिग्री सेल्सियस के आसपास रह सकता है। Jharkhand में फरवरी से खुलेंगे स्कूल। राज्य में कोरोना की तीसरी लहर में संक्रमण कम होने के बाद फिर से स्कूल खोलने की तैयारी शुरू कर दी गई है। संभावना है कि फरवरी से राज्य में स्कूल खोलने शुरू हो जाएंगे। बता दें हालांकि एक साथ सभी कक्षाओं की शुरुआत नहीं होगी, चरणबद्ध तरीके से स्कूल खुलेंगे। उच्च कक्षाओं से शुरुआत होगी, लेकिन इस बार शिक्षा विभाग पहली तक की कक्षाएं खोलने की तैयारी में है। बता दें प्रथम चरण में बोर्ड के परीक्षार्थियों के लिए स्कूल खोले जा सकते हैं। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने शिक्षा सचिव और अन्य अधिकारियों के साथ शनिवार को बैठक की। मौके पर सहमति बनी कि विभाग कक्षा 1 से 12वीं तक विद्यालय खोलने का प्रस्ताव आपदा प्रबंधन विभाग को भेजेगा। लिंग परीक्षण करने वाले निजी अल्ट्रासाउंड संचालकों पर पुलिस की पैनी नजर। समाहरणालय सभागार में उपायुक्त आदित्य रंजन ने अल्ट्रासाउंड संचालक व चिकित्सकों के साथ बैठक की। इस दौरान सभी अल्ट्रासाउंड संचालकों एवं चिकित्सकों को कहा गया कि जिला बाल संरक्षण इकाई व स्वास्थ्य विभाग से समन्वय स्थापित करते हुए पंचायत स्तर पर लिंग परीक्षण व भ्रूण हत्या पर जागरूकता अभियान चलाए। लिंग परीक्षण व भ्रूण हत्या से संबंधित एक्ट कानून तथा कार्रवाई के प्रावधानों से अवगत करवाए। बता दें कोडरमा डीसी ने कहा कि अल्ट्रासाउंड में आने वाले मरीजों एवं उनके परिजनों के लिए पेयजल की सुविधा सुनिश्चित करें। सभी अल्ट्रासाउंड संचालकों एवं चिकित्सकों को जिले में अवैध रूप से संचालित अल्ट्रासाउंड पर कठोर कार्रवाई का निर्देश दिया। कहा कि ऐसे मामले पाए जाने पर संबंधित अधिकारी भी जिम्मेवारी माने जाएंगे।
Jharkhand में कक्षा एक से आठ तक के छात्रों की परीक्षा पर संशय। सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले कक्षा एक से आठ के 35 लाख बच्चों की वार्षिक परीक्षा पर इस बार भी संशय है। बता दें, इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि वर्तमान शैक्षणिक सत्र में भी कक्षा एक से पाँच के स्कूल नहीं खुल पाए हैं। वहीं संसाधनों के अभाव में बड़ी संख्या में बच्चों को ऑनलाइन कक्षाओं का भी लाभ नहीं मिल पाया है। ऐसे में यह सवाल उठ रहे हैं कि पिछले दो वर्षों की तरह इस बार भी बिना परीक्षा के बच्चे अगली कक्षाओं में प्रोन्नत कर दिए जाएंगे या फिर राज्य सरकार परीक्षा के आयोजन को लेकर कोई विकल्प तलाशेगी। बता दें, सरकारी स्कूलों में पिछले साल भी कक्षा एक से सात तक की वार्षिक परीक्षा न तो ऑफलाइन आयोजित की गई थी और न ही ऑनलाइन। वहीं पिछले साल आठवीं बोर्ड की परीक्षा भी नहीं हो पाई थी। एचईसी कर्मियों के वेतन पर फिर ग्रहण। अब एचईसी कर्मियों का वेतन भुगतान बेड एंड होपर के वर्क ऑर्डर पर मिलने वाली राशि पर निर्भर है। बता दें, एचईसी इकतीस जनवरी को कर्मियों के खाते में पंद्रह दिनों का वेतन भुगतान करना है, मगर हाल ही में वर्क ऑर्डर पूरा करने के बाद दुर्गापुर सेल से पेमेंट नहीं किया है, जिसके कारण इकतीस जनवरी को मिलने वाले वेतन पर अब ग्रहण लग गया है। संभावना जताई जा रही है कि वेतन का भुगतान इकतीस जनवरी को न होकर फरवरी माह में होगा, क्योंकि सेल द्वारा आश्वासन दिया गया है कि इस संबंध में जल्द ही भुगतान कर दिया जाएगा। ओमिश्योर टेस्ट किट से पता चलेगा ओमिक्रोन का। रिम्स में अभी तक जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन भले ही नहीं खरीदी जा सकी हो, लेकिन अब यहां कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रोन टेस्ट की पहचान अब एक नई किट के माध्यम से की जाएगी। बता दें, रिम्स जल्द ही इसे लेकर ओमिश्योर टेस्ट किट की खरीदारी कर रहा है। रिम्स के जनसंपर्क अधिकारी डॉक्टर दीपेंद्र कुमार सिंह ने कहा है कि किट जल्द ही रिम्स में उपलब्ध होगी और इससे वायरस की स्ट्रेन की पहचान करने में मदद मिलेगी। हालांकि रिम्स के माइक्रोबायोलॉजी विभाग के डॉक्टर मनोज कुमार ने कहा कि यह जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन का रिप्लेसमेंट नहीं है और केवल वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रोन का पता लगा सकता है। Ranchi में एटीएम मशीन से 60 लाख उड़ाकर मशीन में लगा दी आग। झारखंड के Ranchi में चोरों ने दो एटीएम से करीब 60 लाख रुपए उड़ा लिए। घटना के बाद एक एटीएम को आग के हवाले भी कर दिया। बता दें, शुक्रवार देर रात की इस वारदात में शनिवार देर रात तक प्राथमिकी दर्ज नहीं हो सकी थी। उड़ाई गई राशि का वास्तविक आकलन नहीं हो सका था। घटना रातू रोड की है। कार से आए चोरों ने रात दो बजे रिंग रोड पर हाजी चौक स्थित एसबीआई के एटीएम को गैस कटर से काटकर करीब 35 लाख रुपए उड़ा लिए। इसके बाद इन्हीं लोगों ने साढ़े तीन बजे भोर में पेटीएम पेमेंट बैंक के एटीएम से 24 लाख उड़ा लिए और एटीएम को जला दिया।
नक्सलियों की बड़ी साजिश नाकाम। झारखंड में हाल के दिनों में नक्सलियों की गतिविधि अचानक बढ़ गई है। बता दें, नक्सली लगातार किसी न किसी स्थान पर पुलिस सरकार को नुकसान पहुंचाने की फिराक में हैं। बता दें, ताज़ा मामला धनबाद का है। धनबाद जिला में नक्सली अपनी वारदात को अंजाम देने की मंशा बनाए हुए थे, लेकिन पुलिस की सतर्कता ने नक्सलियों की मंसूबे को बेकार कर दिया है। बता दें, धनबाद जिले का अति नक्सल क्षेत्र टुंडी में हमेशा ही नक्सली सक्रिय रहे हैं। टुंडी के मनियाडीह थाना ऊंचे पहाड़ी जंगलों के बीच है। जिले के अति नक्सल थानों में एक है मनियाडीह। बता दें, जिले के टुंडी के मनियाडीह थाना क्षेत्र के मझियारा पंचायत कर्णपुरा में शनिवार को केन बम बरामद से पुलिस महकमे में हलचल मचा दी थी। Ranchi के मोरहाबादी मैदान में दुकानदारों का विरोध जारी। झारखंड की राजधानी Ranchi के मोरहाबादी मैदान में जिला प्रशासन द्वारा धारा 144 लगाए जाने का विरोध जारी है। बता दें, मैदान क्षेत्र में लगाने वाले दुकानदार सड़क पर हैं। वहीं जिला प्रशासन किसी भी सूरत में यहां दुकान नहीं लगाए देने को आमदा है। इधर यहां के दुकानदार मेयर आशा लकड़ा से लेकर कांग्रेस नेताओं के पास तक गुहार लगाने पहुंचे। बता दें, मेयर आशा लकड़ा ने जहां इस आदेश पर तत्काल रोक लगाने की मांग की है, वहीं झारखंड के कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने भी इस आदेश को गलत बताते हुए सीएम hemant सोरेन से बात करने को कहा है। कांग्रेस को झारखंड में लगातार झटका, गीता श्री उरांव ने कहा बाय बाय। झारखंड में कांग्रेस प्रदेश प्रभारी आरपीएन सिंह के पार्टी से इस्तीफा देने का मामला अभी शांत भी नहीं हुआ था कि राज्य की पूर्व शिक्षा मंत्री गीता श्री उरांव ने भी कांग्रेस पार्टी के सभी पदों से इस्तीफा दे दिया है। बता दें, इस इस्तीफे के साथ ही राज्य की राजनीतिक हलचल फिर से तेज हो गई है। पूर्व शिक्षा मंत्री ने शनिवार को अपना इस्तीफा अखिल भारतीय कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी को भेज दिया है। देवघर से नौ साइबर क्रिमिनल्स गिरफ्तार। देवघर के साइबर पुलिस ने करौ थाना क्षेत्र अंतर्गत नागादारी गांव से छापेमारी कर नौ साइबर क्रिमिनल्स को गिरफ्तार किया है। उनके पास से पुलिस ने इक्कीस मोबाइल फोन, तिरपन सिम कार्ड व तीन मोटरसाइकिल भी बरामद किया है। बता दें, गिरफ्तार साइबर क्रिमिनल्स में से तीन आरोपी नसाद अंसारी, सजाद अंसारी व मुस्तफ़ा अंसारी सगे भाई हैं तथा तीनों मिलकर साइबर ठगी को अंजाम देते थे। साइबर डीएसपी सुमित कुमार ने बताया कि एसपी धनंजय कुमार सिंह को गुप्त सूचना मिली थी कि गांव के कुछ युवा फोन कर बैंक अधिकारी बनकर उन्हें अपने झांसे में लेकर बैंक खाते से संबंधित जानकारी प्राप्त कर ठगी कर रहे हैं। हजारीबाग से आईडी बरामद। हजारीबाग पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली है। बता दें, नक्सलियों ने पुलिस को टारगेट कर आईडी छिपाए थे, जिसे समय रहते बरामद कर उनके मंसूबे पर पानी फेर दिया गया है। बता दें, नक्सलियों ने हजारीबाग जिले के बलक मक्का जंगल में पंद्रह पंद्रह किलो के दो आईडी बिछा रखे थे।
हजारीबाग एसपी मनोज रतन चौथे को मिली गुप्त सूचना के आधार पर तत्काल एक टीम गठित की गई। इस टीम में हजारीबाग पुलिस, सीआरपीएफ 22 बटालियन, सीआरपीएफ 26 बटालियन, आईआरबी 3 एवं जिला के सेट बलों के एक संयुक्त टीम को सर्च ऑपरेशन में लगाया गया। Jharkhand के हेजाज असदक, जिन्हें विश्व कराटे महासंघ ने तीन साल के लिए अंतर्राष्ट्रीय कोच चुना। वर्ल्ड कराटे फेडरेशन ने खूंटी निवासी हेजाज असदक को भारत के लिए अंतर्राष्ट्रीय कोच नियुक्त किया है। बता दें वे Jharkhand के एकमात्र कराटे कोच हैं जिनको अंतर्राष्ट्रीय कोच बनने का मौका मिला। इस संबंध में उन्होंने बताया कि 25 जनवरी को आयोजित अंतर्राष्ट्रीय कोच ऑनलाइन सेमिनार और परीक्षा में वे भारत का प्रतिनिधित्व करते हुए शामिल हुए थे। परीक्षा में शामिल होने के लिए उन्हें कराटे इंडिया ऑर्गेनाइजेशन की ओर से अधिकृत किया गया था, जिसमें वे सफल घोषित किए गए। उनके सफल घोषित होते ही विश्व कराटे महासंघ ने उन्हें तीन साल के लिए अंतर्राष्ट्रीय कोच नियुक्त किया है। केंद्रीय करों में लगातार घट रही Jharkhand की हिस्सेदारी। केंद्रीय करों में Jharkhand की हिस्सेदारी लगातार कम हो रही है। बता दें गुजरे पाँच वित्तीय वर्षों के दौरान केंद्र सरकार द्वारा वसूले जाने वाले टैक्स में Jharkhand का हिस्सा आठ प्रतिशत घट गया है। वहीं वर्ष 2016-17 में राज्य के बजट में केंद्रीय करों का प्रतिशत बत्तीस था, जो उन्नीस बीस में यह घटकर उनतीस प्रतिशत और इक्कीस बाईस में चौबीस प्रतिशत हो गया है। बता दें राज्य सरकार के बजट में सबसे अधिक 25 प्रतिशत का योगदान अपने स्रोतों से वसूले जाने वाले राजस्व का होता है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.